अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। तो आज Muharram का दिन था तो मैंने न्याज के लिए sharbat बनाई थी। तो यहाँ पर मैंने पानी आपको बॉईल करता हुआ दिखाई हूँ। तो सबसे पहले मैं जेली का, जेली बना लूँगी क्योंकि जेली भी इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ। तो ये ऑरेंज फ्लेवर की जेली है। तो जैसे ही पानी बॉईल हुआ वैसे ही मैंने पूरा एक पैकेट जो था वो उसमें ऐड कर दी हूँ। तो अभी मैं थोड़ा स्पून से इसे चला लूँगी। तो चलाने के बाद इसे एक दो मिनट इसे चल, गैस ऑन रखेंगे तब तक जा, सब तक सारी चीज़ें मिक्स ना हो जाए। उसके बाद हम इसे बंद कर देंगे, गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे अच्छी तरह से। तो यहाँ देखिए आस्ते आस्ते करके सारी चीज़ें इसमें घुल रही है पानी के अंदर। तो बस हमें थोड़ी देर तक इसे चलाना है, उसके बाद हमें गैस को ऑफ़ कर देना है और इसे इसी तरह रहने देना है जब तक ये थोड़ा ठंडा ना हो जाए। तो आप कोई भी कंटेनर या किसी भी चीज़ में, तो देखिए धुएँ आ रहे हैं, आपको दिखाई हो रहा होगा। तो कोई भी कंटेनर, जैसे ये था मेरे पास एक कंटेनर था, इसी में मैंने डाल दी हूँ। तो थोड़ा सा हल्का ठंडा करके ही डालिएगा। तो अभी ये जब ठंडा पूरी तरह से हो जाएगा तो हम इसे फ्रिज में रख देंगे इसको जमने के लिए। और यहाँ पर मैं एक, जैसे आप थ्री टू फोर teaspoon जो चिया सीड्स होती है, जो फालूदे में पड़ती है जो, तो वो हम पानी में भिगा के रख दूँगी मैं आधा एक घंटा पहले, जो अच्छी तरह से फूल जाएगी। बस इसे थोड़ा सा चला लेंगे। तो इसे भी हम साइड में रख देंगे। और यहाँ पर मैंने आधा लीटर, और मेरे पास दूध और भी था तो मैं बाद में और भी ऐड करूँगी। ये सिर्फ आधा लीटर दूध मैंने ऐड करी हूँ। और यहाँ पे थ्री टू फोर teaspoon मैंने कॉर्नफ्लोर ले ली, सॉरी custard powder ले ली हूँ। तो ये custard powder को मैंने दूध में भिगा दी हूँ। तो उसे अच्छी तरह से घुमा लूँगी कि ताकि उसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे, मतलब गांठ कुछ भी ना रहे उसके अंदर, अच्छे से मिक्स हो जाए दूध के अंदर ही। तो यहाँ पर अच्छी तरह से मिक्स हो गया था। देखिए आपको दिख भी नहीं रहा होगा कोई भी लम्स वगैरह कुछ भी। तो बस इसे भी हम साइड में रख देंगे। तो दूध जैसे ही खौल जाएगा तो हम दूध के अंदर ऐड कर देंगे। थोड़ा डिफरेंट टाइप का जूस बना रही हूँ क्योंकि हमेशा जूस सॉरी जो sharbat होता है वो पूरा पानी भरा होता है और बर्फ़ डाल के और भी ज़्यादा पतला हो जाता है, मतलब एकदम। तो थोड़ा ये थोड़ा गाढ़ा जैसा रहेगा, इसीलिए थोड़ा सा अलग सा sharbat बना रही हूँ मैं। तो ये जो मैंने मिक्सचर बनाई थी दूध और custard powder का, वो मैंने इसमें मिक्स कर दी हूँ। अब बस हम इसे एक से दो मिनट इसे चलाएंगे और चलाने के बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे बस। और फिर इसे भी ठंडा करके हम इसे फ्रिज में रख देंगे ठंडा करने के लिए। तो देखिए गाढ़ापन आ रहा है इसे।
बस इसे थोड़ा सा चलाते रहेंगे। ये जो नीचे, ये जो आपको चम्मच में दिखा वो नीचे नीचे मलाई जो जम रही थी वो है। तो बस अब मैं गैस बंद कर दूँगी। तो यहाँ देखिए मैंने एक, मैंने गैस बंद कर दी, धुआँ अभी भी आ रहे क्योंकि गर्म बहुत है। तो जो मेरे पास बाद में दूध था वो मैं इसमें थोड़ा सा और ऐड करूँगी। तो समझ लो एक लीटर का दूध हो जाएगा। और इसके अंदर मैंने शक्कर नहीं ऐड करी थी। तो आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से शक्कर ऐड करिएगा। मेरा आधा लीटर दूध था तो मैंने उस हिसाब से ही ऐड करी हूँ। तो जितनी मैंने शक्कर ऐड करी वो मीठा में बहुत सही था। मतलब कुछ फीका उका नहीं था, बहुत अच्छा sharbat बना था। तो बस इसे अच्छी तरह से चला लेंगे तो ताकि शक्कर अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए इसके अंदर। तो यहाँ पर ये ठंडा होने के लिए मैंने रख दी थी फ्रिज में। तो थोड़े टाइम आधा एक घंटे के बाद हम देखेंगे। तो चलिए आ जाते हैं, बाकी सारी चीज़ें हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक जग ले ली हूँ। जग के अंदर जो मैंने sabja भिगा के रखी थी तो वो sabja मैं पूरा ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा मैं रोक ली हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगा ज़्यादा है। और उसके अंदर मैंने बर्फ़ के पीसेस भी डाली हूँ। तो वो जो दूध का हमने जो मिक्सचर बना के रखे थे वो भी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। तो वो मैं देखिए पूरा ऐड कर रही हूँ मैं उसके अंदर। इसको ऐड करने के बाद हम इसे ऐसे अच्छे तरह से घुमा लेंगे। और फिर इसे घुमाने के बाद मैंने थोड़ा टेस्ट आने के लिए Rooh Afza डाल दी थी इसके अंदर। तो मैं भी अभी डालूँगी Rooh Afza. तो यहाँ यहाँ पर चार से पाँच चम्मच मैं Rooh Afza का ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। थोड़ा सा टेस्ट और अच्छा आ जाएगा। तो वो डालने के बाद भी हम इसमें अच्छे से इसे घुमा लेंगे ताकि वो नीचे बैठे नहीं और अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फिर देखिए, फिर मैंने जो ड्राई फ्रूट्स थोड़े काट के रखी थी, बादाम, काजू और पिस्ता और थोड़े से बादाम गार्निशिंग के लिए बड़े अखे रख दी थी और बाकी सब कट करके मैंने ऐड कर दी थी। अगर आपको चाहिए तो चारोली वगैरह भी आप ऐड कर सकते हैं। और सबसे बड़ी ट्रेजेडी तो ये हुई कि मैंने जेली को जमाने रखी और मैं फ्रिज के अंदर ही भूल गई। तो मुझे बिल्कुल भी याद नहीं रहा। तो वो फ्रिज के जब जेली दो घंटा लगता है उसे, दो ढाई घंटा जमने के लिए तो वो अच्छी तरह से कड़क हो जाती है। तो उसके छोटे छोटे क्यूब जैसे पीसेस कट करके हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो वो खाने में जब आती है तो बहुत टेस्टी लगता है। तो वो सबसे बड़ी गलती हो गई मेरी। तो आप तो आप लोग भूलिएगा मत, अगर आप ऐसा जूस बना रहे हो तो उसके अंदर आप ऐड करेंगे तो और भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर सर्व करने के लिए दो ग्लास ले लिए हैं और उसके अंदर बर्फ़ के पीसेस डाल दिए और थोड़ा सा Rooh Afza नीचे ऐड कर दिए।
तो अभी हम जग से इसके अंदर जूस ऐड कर देंगे। तो बहुत ही मज़े का जूस बना था और शक्कर भी एकदम परफेक्ट थी। बहुत ही टेस्ट भी बहुत अच्छा था और एकदम अलग सा ही था। नहीं तो एकदम पतला पतला सा पानी जैसा जूस लगता है ये पीते हैं तो। तो आप लोग भी ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। आप ऐसे भी बना कर पी सकते हैं। बहुत अच्छा जूस बना, बन के रेडी हुआ है। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video.